जैसा कि ये विधित है कि देश में कल यूपी सहित पांच राजियों में विधान सभा के आमचुनाब घोसित हो चुके हैं और इस सम्मंद में मैं खास कर मुखे चुनाब आयोग से ये कहना चाहूंगी कि यूपी उत्राखन वे पंजाब आधियों राज्यों की जनता में सब्तंत निस्पक्ष वे शामती पूंधं से चुनाब कराने के प्रती विश्वास को काईम करने के लिए यह बहुत जरूरी ह हैं कि चुनाब आयोग यहां अपनी आदर्स चुनाब अचार सहता को पूरी सक्ती से लागो कराने के लिए ठोस कारेवाई अवस्य करें क्योंकि पिछले कुछ वर्सों में हुए चुनाबों के दुरान हर प्रकार की धांदली करने तथा सत्ता वैद्धर्म का चुनाबी स्वार्थ के लिए अनुचित इस्तेमाल करने की प्रवती काफी घातक रूप में बढ़ी है जिससे चुनाब काफी प्रभावित होता है और इसको लेकर पूरा देश भी काफी चिन्तित है इतना ही नहीं बलकि पिछले कुछ चुनाबों में कोरोना के अती प्रकोप में भी जिस प्रकार से रहलियों वे रोड़ सो आदी के जरिये चुनाब अचार सेयंता का देश काफी हैरत में रह गया है साथ ही पिछले कुछ वर्सों से चुनाबों को विशेश कर धार्निक रंग देकर जिस प्रकार से संखिर्ण स्वार्थ की राजनिती की जारी है तो उस पर भी चुनाबायों को काफी सत कदम उठाने की खास जरूरत है और इन मामलों में कानून के मताबिक काम कराने को सुलिशित करने के लिए भी ये जरूरी है कि सरकारी मशीन्टी में चुनाबायों का कानूनी खौफ जरूर काइम रहे तब ही यहां चुनाब सही से संपन हो पाएंगे हलाके इस मामले में बीएस्पी खुद ही एक अनुसासित पार्टी है तथा आदर्श तुनाब अचार सेयता पर पूरी सक्ती से अमल करने की हिदायत अपनी पार्टी के सबी स्तरक के पदादिकारियों व्यकारे करताओं आदि को हमेशा देती रहती है इसके साथ ही ये भी सर्विद्धित है कि चुनाब को अपने देश में लोगतंतर का खास तोहार माना जाता है लोगतंतर में आम जनता को एक व्यक्ती वे एक बोट के मता अधिकार के जड़िये अपनी राय व्यक्त करने एवन सत्ता को जिम्मेदार बनाने का सविधानिक वे लोगतंतरी खत्यार चुनावी ही है इसलिए इसमें किसी भी परकार की बाधा वे अर्चन आदी डालने की किसी को भी इजाजत नहीं दी जानी चाहिए ये सब चुनावायोग को जुरूर देखना है लेकिन इसके साथ साथ यहां मैं अपनी पार्टी के बारे में इस संबंद में ये भी कहना चाहूंगी कि इस चुनाव में मुख्य चुनावायोग ने जो भी चुनाव अचार सहता लागू की है तो उसका हमारी पार्टी पूरी इमानदारी से फालन करेगी ये भी मैं इनको अपनी पार्टी के उरसे दिश्वास दिलाना चाहती हूँ इसके साथ ही ये चुनाब पूरे तोर से free and fair होना चाहिए इसके लिए हमारी पार्टी का चुनाब आयोग से विशेश अनुरोध भी है खास कर दलित वे अन्य कमजोर वर्गों के लोग अतिस समवेधन शिल ओलिंग बूतों पर अपना बोट डाल सके इस मामले में भी चुनाब आयोग को काफी सक्त कदम उठाने होंगे वर्ना इन वर्गों के लोग अपना बोट डालने से बंचित रह जाएंगे इसके इलावा आज में इस मोके पर खास कर यूपी की जनता से भी ये कहना चाहूँगी कि यदि यूपी की जनता यहां बहत्री कानून विवस्ता तथा परदेश का संपूर्ण विकास अब हम हर मामले में वे हर स्तर पर अपना उद्धार अब हम उठान आदी करना चाहती है साथ ही परदेश में यहां दलीत, आदीवासी, इश्रावर्ण, मुस्लिम वे अन्य धार्मिक अल्प संक्र समाज के लोग वे सर्व समाज में से गरीब, मजदूर, नोजवान, बेरोजगार, किसान, बैपारी, करमचारी एवं अन्य बिभिन छेत्रों में लगे लोगों के साथ साथ, चात्र, युवा, महलाएं, वे बुज़ूर्ग आदी भी अपना हित एवं कल्यान चाहते हैं, तो इन्हें फिर इचुनाव में विरोधी पार्टियों के, खासकर बिभिन रूपों में जारी किये गए, या ज जारी होने वाले इनके परलोबन भरे चुनावी घोशना पत्रों आदी के भैकावे में कतई भी नहीं आना है, तता ना ही इने अपना बोट किसी भी प्रकार की भावनाओं में भैकर करना है, बलकि अपने हितों में अजमाई हुई अपनी पार्टी बिएस्पी को ही अपन बोट देना है, जिसकी कत्री वे करनी में कभी भी कोई अंतर नहीं होता है, जिससे यहां की जनता अच्छी प्रकार से जानती भी है, कहने का तात्प्रेग यह है कि केवल बिएस्पी ही एक ऐसी राजनितिक पार्टी वे मानपतावादी मूवमेंट भी है, जो अपनी मीति वे कारे कर्म में सब समाज के लोगों का वे विभीन छेत्रों में लगे विशेश कर गरीवों, मजदूरों, वेपारियों, एवं अन्य महनत कस लोगों के हितों का भी पूरी निस्टावाई मानदारी से ध्यान रखती है, और खासकर अपराद नियंत्रन वे कानून विवस यानि कि हमारी पार्टी की सरकार छोड़ती नहीं है, चाहि कोई बीएसपी पार्टी से जुड़ा हुआ ही क्यों नहीं हो, इसलिए बीएसपी के राज में कानून दुआरा कानून का राज चलता रहा है, जिसका मुकाबला अभी तक हैं किसी भी पार्टी की सरकार नहीं कर बचाती हैं और केवल दूसरों के खिलाफ ही पक्ष पात्पूर कारिवाई करती हैं जैसा कि यूपी में बर्तवान बीजेपी की सरकार में भी हमें काफी कुछ देखने को देखा है जिस कारण ही यहां परादियों का अभी भी जंगल राज चल रहा है और जंता बुरी तरह स तरस्त है हर जाती हर वर्ग के लोग काफी दुखी है और इस सरकार में खास कर अपर कास्ट समाज के जो एक तपके के लोग हैं वो तो सबसे जादा दुखी हैं जिनोंने पिछले चुनाओं में बढ़ चड़कर बीजेपी को अपना बोड दिया है इसलिए ऐसे में इस बा चुनाओं में जहां बीजेपी की सरकार अपनी सबी कम्यों की वज़े से जरूर सक्ता से बाहर हो जाएगे बशर्ते जदी चुनाओं में इन्होंने सरकारी मशिन्री का दुरूप योग नहीं किया तथा बोटिंग मशिनों में भी कुछ गरबड यादी नहीं की और हम चा चावा मैं ये भी कहना चाहूंगी कि परदेश में जहां एक पार्टी ऐसी भी है जो दूसरी पार्टीों के निकाले हुए लोगों के सहारे वा नेकों पार्टीों के साथ गट भंदन करके इस चुनाओं में 403 में से 400 सीटे जीतने का सपना देख रही है और अब इनका ये स्तिती हमें बीजेपी वैंने पार्टीों के भी देखने के लिए मिल रही है ऐसे में बीएस्पी ही एक मात्र ऐसी पार्टी है जो यूपी की जनता को जो खासकर यूपी की जनता को यहां सर्वजन हिताय वैं सर्वजन सुखाय के नितियों पर आधारित लोग प्रेशरका दे सकती है वैसे मुझे पूरी उमीद है कि परदेश की जनता इस बार चुनाव में किसी भी पार्टी के भैकावे में आने वाली नहीं है और यहां अपनी एक मातर हितेश्य पार्टी बीएसपी को ही सत्ता में जरूर लाएगी चाहिए चुनाव में यहां सभी सर्वे एजे प्रेसियां मैनेज होकर बोर्ट पढ़ने तक भी बीएसपी को रेस से बाहर क्यों न दिखाती रहे जबकि इसी परकार सन 2007 के चुनाव में भी इन्होंने बीएसपी को रेस से बाहर तता सप्पावे बीजेपी को ही रेस में आगे दिखाया था लिकिन नतीजों में इनका सर्वे उल्टा हो गया था और फिर सप्पावे बीजेपी आदिये पार्टिया रेस में हमसे काफी पीछे रह गई थी तता फिर बीएसपी नंबर वन पर आकर रेस में आगे काफी आगे हो गई थी और अब इस बार भी चुनाव में यही होने वाला है अर्था सन 2007 की तरह ह इस बार बीएसपी रेस में नंबर वन पर ही आगे रहेगी और अपनी फिर से यहां अकेले अपने बल्बूते पर ही पून बहुमत की सरकार जरूर बनाएगी ऐसा मुझे यहां पनी पार्टी के लोगों पर पूरा पूरा भरोसा भी है इसके साथ साथ उत्राखंड स्टे में भी बीएसपी वे सिरो मनिया काली दल कठ बंदन की भी बहां सिरी सुक्वीर सिंग बादल जी के निर्चित में अपनी पून बहुमत की सरकार जरूर बनाएगी जिनको इनके पिता आदर्निय सिरी परकास सिंग बादल जी का भी पूरा आशिरवाद प्राप्थ है और ऐसा हो जाने पर ही तब ही फिर इहां परम पूजे बावा साब डाक्टर भीमरा वंबिटगर वे इनके देहन के बाद इनकी मूवमेंट को सही गती देने वाले मानेवर शिरी काशी राम जी आधी का भी अधूरा रासपना जरूर साकार हो सकता है इस विश्वास के साथ ही अब मैं आप लोगों को ये भी अबगत कराना चाहती हूँ कि कल चुनावों की घुसना होने के बाद आज मैंने लखनों परदेश कार्याले में उम्मीदवारों के फाइनल चैन करने को लेकर पार्टी के खास-खास लोगों की बैठक भी बुलाई हुई है जो ये बैठक क काफी एहम होगी इनी जरूरी बातों के साथ ही अब मैं अपनी बात यहीं समात करती हूँ धन्यवाद जय भी वजय भारत